हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले UP Police Constable की वैकेंसी जो निकल कर आई 2023-24 की, उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का आपको कैसे फिलअप करना है। साठ हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी है, बड़ी भर्ती है दोस्तों, बिना किसी गलती कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है इस वीडियो में कंप्लीट यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। रजिस्ट्रेशन से लेकर फाइनल प्रिंट तक, फीस पेमेंट, डॉक्यूमेंट अपलोड, सारा चीज़ आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो अगर आप भी ये फॉर्म फिलअप करना चाहते हो तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि आपसे कोई गलती ना हो, आप बड़े आसानी से फॉर्म फिलअप कर पाएँ, वो भी घर बैठे। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको सबसे पहले यूपी पुलिस के Official Website पर आना होगा, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप डायरेक्टली उस पेज पर क्लिक, उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करके आपको online application form fill up करना है और उसके बाद ओटीपी एक्टिवेशन करना है। उसके बाद कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करके लॉगिन करके फीस पेमेंट करना है। उसके बाद फाइनल प्रिंट आपका निकलेगा। तो सारा यहाँ पर स्टेप आपको बताएंगे इस वीडियो में, कंप्लीट प्रोसेस। और इसका लास्ट डेट बात करें, लास्ट डेट जो है देख सकते हैं यहाँ पर 16 जनवरी 2024 लास्ट डेट है। इसके पहले ही आपको अप्लाई कर लेना है ताकि यहाँ पर सही सही आप अप्लाई कर पाएँ। तो चलिए यहाँ पर सिंपली अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करते हैं और ले चलते हैं आपको यहाँ पर रिडायरेक्ट फॉर्म फिलअप के पेज पर। तो आपके सामने देख सकते हैं इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर कैसे आपको फिलअप करना है एक एक करके देखिए, देखते रहिए ताकि आपसे कोई गलती ना हो। तो सबसे पहले यहाँ पर पर्सनल डिटेल, पर्सनल डिटेल में देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपना सबसे पहले फर्स्ट नेम फिलअप कर लेना अपने सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। इस, इसके बाद यहाँ पर लास्ट नेम और इसके बाद यहाँ पर फुल नेम आपको अपने सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग फिलअप कर लेना है। इसके बाद नीचे आएंगे, आपको डेट ऑफ बर्थ, जन्मतिथि अपना यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। इसके बाद अपने फादर्स का नेम और मदर्स का नेम आपको फिलअप कर देना है। इसके बाद जेंडर आप सेलेक्ट कर लीजिए, मेल या फीमेल जो भी आपका जेंडर है यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद एक मोबाइल नंबर और उसको री वेरीफाई करके आप यहाँ पर फिलअप कर लीजिए। और इसके बाद नीचे आएंगे तो आपको अपना आधार आधार नंबर आप फिलअप कर लीजिए। यहाँ पर कोई कंपलसरी नहीं है आधार नंबर फिलअप करना है, लेकिन फिलअप कर लीजिए। इसके बाद एक ईमेल आईडी आप दे दीजिए और उसको दोबारा से रिकन्फर्म करके फिलअप कर लीजिए। इसके बाद नेशनलिटी है, नेशनलिटी यहाँ पर इंडियन आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद नीचे आएंगे, आपसे अदर इन्फॉर्मेशन में पूछा जाएगा। सबसे पहले आप यूपी के रहने वाले हैं, अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो भी कर सकते हैं। तो उत्तर प्रदेश वाले कैंडिडेट यहाँ पर यस करेंगे और जैसे आप यस करेंगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आप यहाँ पर एस सी एस टी या O B C A I W S candidate से रिलेटेड हैं, तो यहाँ पर अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो कर लीजिए। अगर आप यस करते हैं तो यहाँ पर इससे रिलेटेड कई सारा डिटेल पूछा जाएगा, जैसे आपके पास जो है सबसे पहले यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र, डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए यूपी का, तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए कि अगर आप हैं यहाँ पर रिजर्व कैंडिडेट तो यहाँ पर जो आपका निवास प्रमाण पत्र किसके द्वारा यहाँ पर जारी किया गया, तहसीलदार द्वारा या एसडीएम द्वारा, डीएम द्वारा, किसके द्वारा। जनरली यहाँ पर यूपी का जो भी आयजात निवास जारी किया जाता है तहसीलदार द्वारा जारी किया जाता है, तो सिंपली तहसील तहसीलदार सेलेक्ट कर लीजिए या जो भी आपके सर्टिफिकेट पर लिखा हो आप देख लीजिए।
इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि जो आपका निवास प्रमाण पत्र है उसका इशू डेट, जिस डेट को बना है वो डेट क्या है, तो डेट यहाँ पर फिलअप कर लीजिए कैलेंडर से। इसके बाद वो जो निवास प्रमाण पत्र है उसका जो आपका सर्टिफिकेट नंबर है उसको यहाँ पर फिलअप कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट का नेम, होम डिस्ट्रिक्ट का नाम, जो भी आपका जिला है सेलेक्ट कीजिए। और कैटेगरी, इसके बाद जो भी आपका कैटेगरी है यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद अगर आप रिजर्व कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट भी देना होगा जो कि यहाँ पर उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा जारी किया गया। तो कौन से किसके द्वारा जारी किया गया, यहाँ पर तहसीलदार, एसडीएम, डीएम जो भी आपका है देख लीजिए। तो यहाँ पर तहसीलदार मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर सर्टिफिकेट किस डेट को इशू किया गया, इशू डेट आप देंगे और उसका सर्टिफिकेट नंबर जो होता है वो देंगे। और उसके बाद जो है यहाँ पर आप एप्लीकेशन नंबर भी यहाँ पर मांगा गया है, कोई कंपलसरी नहीं है। एप्लीकेशन नंबर अभी के जो आय जात निवास रहता है उस पर दिया रहता है, तो सिंपली एप्लीकेशन नंबर भी आप फिलअप कर लीजिए। इसका नीचे आएंगे, आपसे कुछ और डिटेल पूछा जाएगा कि आप यहाँ पर जो है फ्रीडम फाइटर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो करेंगे, फ्रीडम फाइटर के आश्रित। तो इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप उत्तर प्रदेश सरकार के कर्मचारी हैं और उसका सर्टिफिकेट है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो रहने दीजिए। और इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपने होमगार्ड के रूप में तीन साल की सेवा की है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको भी नो कर दीजिए। और अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको भी नो कर लेंगे। मतलब नॉर्मल कैंडिडेट ये सब नो ही ऑप्शन रखेंगे। इसके बाद आप आपको क्वालिफिकेशन डिटेल देना है। क्वालिफिकेशन में सबसे पहले आपको हाई स्कूल टेंथ का डिटेल देना है। तो यहाँ पर सिंपली बोर्ड का नेम, जो भी आपका बोर्ड है, यूपी बोर्ड, जैसे यूपी से तो यूपी बोर्ड। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, मतलब डेट और ईयर, किस अरे मंथ और ईयर, किस मंथ में और किस ईयर में आप पास किए हैं, तो सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही यहाँ पर कैलेंडर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको जो है अपना मंथ और ईयर सेलेक्ट करके डन कर देना है। इसके बाद यहाँ पर जो आपसे पूछा जाए कि रिजल्ट स्टेटस, तो सिंपली पास होने चाहिए, तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन आपको दिखेगा, पास पे क्लिक कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर अपना रोल नंबर टेंथ का और जो सर्टिफिकेट नंबर या मार्कशीट का सीरियल नंबर है उसको यहाँ पर फिलअप कर लीजिए। इसके बाद ऐसे ही आपको ट्वेल्थ का डिटेल देना है, इंटरमीडिएट का, यूपी बोर्ड का नेम और यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग और इसके बाद यहाँ पर पास स्टेटस और यहाँ पर रोल नंबर और इसके अलावा यहाँ पर सर्टिफिकेट या मार्कशीट नंबर, इतना डिटेल आपको क्वालिफिकेशन में देना है। इसके बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ बेनिफिट दिया जाएगा, आप नोटिफिकेशन रीड कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पर कंप्यूटर जो है आप ओ लेवल का प्रमाण पत्र तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो कर दीजिए। और अगर इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने न्यूनतम दो अवधि का यहाँ पर प्रादेशिक सेना में काम किया तो यस करेंगे, उसका डिटेल देंगे, नहीं तो इसको भी नो रहने दीजिए। और अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर यस करके उसका डिटेल देंगे, नहीं तो इसको भी नो रहने दीजिए। इसका आपको बेनिफिट मिलेगा अगर आपके पास ये सब चीज़ें हैं तो।
इसके बाद एड्रेस डिटेल में यहाँ पर सिंपली आपको देख सकते हैं एड्रेस डिटेल देना है कंप्लीट। यहाँ पर विलेज का नेम, पोस्ट ऑफिस का नेम और यहाँ पर विलेज का नेम, और इसके अलावा यहाँ पर आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए जो भी आपका स्टेट है, और इसके अलावा यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है, पिन कोड फिलअप कर लीजिए। इसके बाद अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो सेम एज पे क्लिक करेंगे, नीचे का डिटेल अपने आप फिलअप हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर प्रीव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर प्रीव्यू का पेज आएगा, जो डिटेल आपने सारा फिलअप किया वो सारा डिटेल शो होगा। यहाँ पर अच्छे से चेक कर लीजिए, क्योंकि एक बार गलती हो गया तो कोई भी करेक्शन नहीं होगा। बहुत समय के बाद ये फॉर्म आया है तो इस बार आपसे मिस ना हो, कोई गलती ना हो, किसी कारण से आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो, तो अच्छे से चेक कर लीजिए। चेक करने के बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन मिलेगा, डिक्लेरेशन पे यहाँ पर सब आप रीड कर लीजिए और रीड करके यहाँ पर टिक मार्क कर लीजिए कि आपसे कोई गलती नहीं हुआ, जो भी आपका यहाँ पर सब टिक मार्क कर लीजिए। इसका देखिए कैप्चा कोड है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिलअप करेंगे और नीचे यहाँ पर सबमिट एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स ऐसा पेज आ जाएगा, यहाँ पर आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया जाएगा और इसके अलावा यहाँ पर एक्टिवेट थ्रू ओटीपी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और आपके मोबाइल पर ओटीपी भेज दिया गया है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद ऐसा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ओटीपी एक्टिवेशन के लिए यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल पर भेजा गया है वो रजिस्ट्रेशन नंबर आप फिलअप करेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ फिलअप करेंगे और इसके अलावा जो ओटीपी आया है उस ओटीपी को फिलअप करेंगे और एक कैप्चा कोड फिलअप करके यहाँ पर एक्टिवेट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद देख सकते हैं ऐसा पेज आ जाएगा कि your registration is activated, आपका रजिस्ट्रेशन एक्टिवेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर रिडायरेक्ट किया जा रहा है लॉगिन के पेज पर, अब आपको लॉगिन करना है वहाँ से फिर से। अब यहाँ पर लॉगिन करने के लिए आपको सिंपली अपना registration number, date of birth fill up करना है और एक कैप्चा कोड फिलअप करके लॉगिन पर क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। फ्रेंड जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपके सामने ऐसा पेज आएगा और आपको यहाँ पर चार सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। सभी कैंडिडेट को यहाँ पर फोर हंड्रेड का पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के लिए यहाँ पर पे नाउ का ऑप्शन आपको दिख रहा है, सिंपली आपको इस पे नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा पेमेंट की वेबसाइट पर। यहाँ पर देख सकते हैं आपको क्या क्या ऑप्शन मिल रहा है अभी पेमेंट करने के लिए। सिंपली आप यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से या यूपीआई के माध्यम से अपने फ़ोन पे, पेटीएम, यूपीआई के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करने के लिए सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और नीचे यहाँ पर देख सकते हैं दो ऑप्शन आएगा, इंटर यूपीआई आईडी या क्यूआर को यूपीआई क्यूआर। तो सिंपली इंटर यूपीआई आईडी पर क्लिक करेंगे, अपना यूपीआई आईडी फिलअप करेंगे और वैलिडेट आईडी पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड जैसे आप पेमेंट कर लेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का पेज आएगा। यहाँ पर फोटो, सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट अपलोड का। तो सिंपली देख सकते हैं फोटो क्या क्या अपलोड करना है। फोटो का जो आपका साइज होगा 20 से 50 केबी में आपको फोटो अपलोड करना है। सिग्नेचर यहाँ पर 5 से 20 केबी में आपको अपलोड करना है। और अपलोड करने के लिए यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, फोटो को सेलेक्ट करके अपलोड पर क्लिक कर देंगे, अपलोड हो जाएगा। इसके अलावा डॉक्यूमेंट में क्या अपलोड करना है, डॉक्यूमेंट में यहाँ पर टेंथ का देख सकते हैं आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है और ट्वेल्थ का जो है आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है।
और जो इसका साइज होगा 20 से 100 के बी के बीच में अपलोड करना है। और यहाँ पर आपको पीडीएफ में नहीं जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड करना है जो है टेंथ का सर्टिफिकेट और ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट। इसके अलावा आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपका जो यहाँ पर आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, देख सकते हैं एस सी एस टी या ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट, उसको यहाँ पर अपलोड करना है। ये भी यहाँ पर 20 से 100 के बी के बीच में अपलोड करना है। और यूपी के रहने वाले हैं तो आपको यहाँ पर अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र भी अपलोड करना है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं आपको। एक चीज़ और दोस्तों बता दूं, ये अभी फॉर्म मैं डेमो के लिए भर रहा हूं, फिर भी आपके लिए यहाँ पर मैंने चार सौ रुपये का पेमेंट करके आपको दिखाने के लिए कि आपसे कोई गलती ना हो और क्या प्रोसेस है सब आपको दिखाने के लिए यहाँ पर फोर हंड्रेड का मैंने पेमेंट करके आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मतलब डॉक्यूमेंट अपलोड के प्रोसेस तक ले आया हूँ। एक चीज़ और यहाँ पर बता दूँ, देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक नोटिस दिया गया है, नोट में डिजी लॉकर के माध्यम से प्रमाण पत्र अपलोड करने का लिंक शीघ्र ही उपलब्ध होगा। मतलब यहाँ पर अभी कुछ समय बाद जो है या कुछ दिनों बाद जो है यहाँ पर डिजी लॉकर से भी आप चाहें तो सर्टिफिकेट अपना, जैसे डिजी लॉकर से आपको पता होगा कि जो भी आपका टेंथ ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट अभी का जो पास आउट कैंडिडेट है उनका यहाँ पर डिजी लॉकर पे अकाउंट जिनका होगा तो वहाँ पर ऑलरेडी रहता है, तो वहाँ से आप डायरेक्टली अपलोड कर सकते हैं, वो जल्द ही यहाँ पर लिंक आ जाएगा। और नहीं तो सिंपली जो पुराने कैंडिडेट मतलब पहले के पास आउट हैं या जिनका डिजी लॉकर पे नहीं सर्टिफिकेट आ पा रहा है या जो चाहे तो यहाँ पर मैनुअली जैसे यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, चाहे डिजी लॉकर से कीजिए चाहे ऐसे कीजिए, कोई उससे फर्क नहीं पड़ता। आप चाहें तो थोड़ा सा वेट करके डिजी लॉकर का जब यहाँ पर लिंक एक्टिवेट हो जाए तो डिजी लॉकर से कर सकते हैं, लेकिन फोटो सिग्नेचर तो आपको करना ही होगा और बाकी जो है सर्टिफिकेट जो है आप डिजी लॉकर से कर सकते हैं। जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है या निवास प्रमाण पत्र है या जो आपका टेंथ ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट है उसको डिजी लॉकर से कर सकते हैं। तो चलिए ये सभी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करके फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपका फाइनल एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपका डिटेल्स होगा। इसके अलावा यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करके आप फाइनल प्रिंट आउट देख सकते हैं। तो आपका फाइनल प्रिंट आउट कुछ इस प्रकार से दिखेगा। इसको डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिए या प्रिंट निकाल कर अपने पास रख लीजिए, बाद में इसकी जरूरत पड़ेगी। इस प्रकार बड़ी आसानी से आप घर बैठे अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं बिना गलती के। मैंने आपको सारा process A to A to Z जो है स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। फिर भी इससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो Like & share कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जो है कैसे फॉर्म फिलअप करना, ताकि सब कोई अपना फॉर्म बिना किसी गलती के फिलअप कर पाए।